POLITY की क्लास में हमने बहुत से टॉपिक्स को कंप्लीट कर लिया था, जो हमारे प्रीवियस टॉपिक है, जो रिसेंटली क्लास हुई है, उसमें हमने मंत्रिपरिषद के बारे में पढ़ा था। आज जो हमारा टॉपिक है वो है संघ की विधायिका। क्या है? संघ की विधायिका। संघ की विधायिका, संघ की विधायिका क्या होती है? इसका काम है कानून का निर्माण। विधायिका काम होता है कानून का निर्माण, कानून का निर्माण करना। संघ की विधायिका कानूनों का निर्माण करती है संविधान के अनुसार संसद के लिए, वो राज्य के लिए। अब देखिए <clears throat> संविधान में ये कहाँ से कहाँ तक है, कहाँ पे इसको वर्णन किया गया। तो संघ की विधायिका जिसे कहा जाता है संसद, क्या कहते हैं इसको? संसद, पार्लियामेंट कहा जाता है। ये कहाँ पर आपको संविधान में मिलेगी? भाग पाँच में। कहाँ पर? भाग पाँच में। संविधान के भाग पाँच में विधायिका, संघ की विधायिका जिसे संसद कहा जाता है, उसके बारे में उल्लेख किया गया। और किस आर्टिकल से किस आर्टिकल तक है? ये आर्टिकल अनुच्छेद 79 से लेकर अनुच्छेद 122 तक है। अनुच्छेद 79 से लेकर अनुच्छेद 122 तक विधायिका का वर्णन संविधान में किया गया है, जिसे हम संसद कहते हैं। तो इतनी बात समझ में आई, विधायिका क्या होती है, संघ की विधायिका को संसद कहते हैं और संविधान में इसका उल्लेख कहां से कहां तक मिलता है। इतनी बात क्लियर है? बोलिए। अब देखिए इसके बारे में पढ़ते हैं। संसद, पार्लियामेंट। संसद का कार्य क्या है? कानून का निर्माण। कानून का निर्माण संसद के द्वारा किया जाता है। मेरी बात समझ में आ रही है? कानून का निर्माण कौन करता है? संसद के द्वारा कानून का निर्माण किया जाता है। अब देखिए इसकी संरचना कैसी होती है? संरचना या गठन की बात कर लें या संरचना की बात कर लो, तो कैसे है संसद? संसद कैसे बनती है? संसद किसे कहते हैं? देखिए, हमने पार्लियामेंट्री सिस्टम फॉलो किया है, ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन से लिया हुआ है, और संसद सर्वोच्च है इसमें। संविधान के बाद संसद के पास ही सभी अधिकार हैं सारे कार्यों को करने के। तो संसद का गठन कैसे होता है? तो संसद के गठन की बात करें तो अनुच्छेद 79 आर्टिकल 79 की बात करें। आर्टिकल 79 इस बात को बताता है कि संसद बनती कैसे है, उसकी संरचना की बात करता है कि कैसे वो बनेगी। तो कहते यह है कि संसद राष्ट्रपति, राज्यसभा प्लस लोकसभा। संसद इन तीन लोगों से मिलकर बनती है, किससे? राष्ट्रपति से, राज्यसभा से और लोकसभा से। इन तीनों से मिलकर संसद का गठन किया जाता है, ये आर्टिकल 79 कहता है, ये आर्टिकल 79 कहता है। अब यहाँ पर एक चीज देखिए, ये जो राष्ट्रपति है वो संसद का क्या है? अभिन्न हिस्सा है, अभिन्न भाग है। और ये दो सदन है, ये दोनों क्या है? सदन है। राज्यसभा एक सदन है और लोकसभा एक सदन है। राज्यसभा स्थायी सदन है, लोकसभा अस्थायी सदन है। हर पाँच वर्ष के बाद स्वयं विघटित हो जाता है या पाँच वर्ष से पूर्व राष्ट्रपति से विघटित कर सकता है प्रधानमंत्री की सलाह पर। यहाँ तक कोई बात दिक्कत यहाँ तक समझ में आया? चलिए अब आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रपति संसद का अभिन्न हिस्सा है, भाग है और किसी भी सदन का सदस्य नहीं होता। देखो, राष्ट्रपति संसद का अभिन्न हिस्सा क्यों है? क्योंकि देखो, ये दो जो सदन हैं, लोकसभा और राज्यसभा, इन दोनों का काम है कि कानून को बनाना, कानून के लिए किसी विषय पर विधेयक को पारित करना, बस इनका ये काम है। लोकसभा और राज्यसभा क्या करते हैं, किसी विषय पर एक कोई विधेयक आता है, किसी भी सदन में आ सकता है, वो विधेयक पर डिपेंड करता है, और उस विधेयक को ये दोनों सदन क्या करते हैं? पारित कर देते हैं। पारित करने के बाद जब वो राष्ट्रपति के पास जाता है तो राष्ट्रपति की अनुमति के बाद या सहमति के बाद ही वो कानून का स्वरूप ले पाता है। और विधायिका का काम यानी संसद का काम क्या है? संसद का काम है कानून का निर्माण करना, और बिना राष्ट्रपति की सहमति के कानून का निर्माण नहीं हो सकता। इसीलिए संसद का जो संरचना है उसमें तीनों लोग सम्मिलित हैं, राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा, जिसमें राष्ट्रपति संसद का अभिन्न भाग है। अब देखो, प्रश्न अगर आता है, प्रश्न अगर आता है कि निम्नलिखित में से संसद किससे निर्मित होती है, तो संसद किससे निर्मित होती है? संसद तीन लोगों से निर्मित होती है, एक राज्यसभा, राष्ट्रपति, राज्यसभा और लोकसभा से मिलकर संसद का निर्माण होता है। किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद 79 में संसद के गठन की बात की गई है। किसमें? अनुच्छेद 79 में संसद के गठन की बात की गई है। बात क्लियर है यहां तक? कोई दिक्कत? चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो राष्ट्रपति के बारे में हमने अध्ययन कर लिया है, राष्ट्रपति के बारे में अध्ययन कर लिया। अब हम यहां पर अध्ययन कर रहे हैं किसका? अब हम यहां पर अध्ययन कर रहे हैं संसद का। तो उसके संसद के दो सदन हैं, दो सदनों में से हम एक एक सदन को पहले लेके चलेंगे। देखिए, सबसे पहले हम राज्यसभा की बात करते हैं। Rajya Sabha, council of state, council of state की बात। क्या है राज्यसभा? राज्यसभा देखो क्या है, दो शब्दों का मेल है, राज्य और सभा। मतलब ऐसी सभा जो राज्यों की होगी, ऐसी सभा जो राज्यों की है उसे हम क्या कहते हैं? राज्यसभा कहते हैं। बात समझ में आ रही है? बोलो, इतनी बात क्लियर हुई? अब देखिए, सबसे पहले इसके बारे में कुछ मूल बातें जान लेते हैं। मूल बातें यह हैं कि ये एक स्थायी सदन है, स्थायी सदन है, मतलब इसका विघटन नहीं होता है, विघटन नहीं होता है। राज्यसभा क्या है? एक स्थायी सदन है, इसका कभी भी विघटन नहीं हो सकता। इसके सदस्य क्या करते हैं? रिटायरमेंट लेते हैं, ये कभी भी विघटित नहीं होता है। दूसरा क्या है कि राज्यसभा जो है राज्यों का प्रतिनिधित्व करती है, राज्यों का प्रतिनिधित्व करती है। बात समझ में आ रही है? संसद के अंदर जो दोनों सदन हैं, उसमें से एक लोकसभा और एक राज्यसभा है। लोकसभा जो है वो लोगों का प्रतिनिधित्व करती है और राज्यसभा क्या करती है? राज्यसभा राज्यों का प्रतिनिधित्व करती है। बात समझ में आई? इतनी बात क्लियर हुई? कोई डाउट? चलो आगे देखते हैं। आगे क्या है? यह एक उच्च सदन है। राज्यसभा क्या है? उच्च सदन है, उच्च सदन है और इसका गठन उन्नीस सौ बावन में हुआ। बात समझ में आ रही है? इतनी बिंदु हैं, इतनी बातें हैं, यहां तक किसी को कोई समस्या हो तो बताओ। यहां तक किसी को किसी भी प्रकार की समस्या हो तो बताओ। तो राज्यसभा के बारे में जान गए कि राज्यसभा एक स्थायी सदन है, राज्यसभा एक उच्च सदन है, राज्यसभा संसद में राज्यों का प्रतिनिधित्व करती है, राज्यसभा का गठन उन्नीस सौ बावन में हुआ था। बात क्लियर है यहां तक? अब आगे बढ़ा जाए, चलिए अब इसकी संरचना और गठन के बारे में जानते हैं। राज्यसभा की संरचना एवं गठन। राज्यसभा की संरचना और गठन की बात, कैसे राज्यसभा बनती है, कितने लोग होते हैं, इन सब बातों के बारे में चर्चा की गई है। क्या है देखिए, आर्टिकल 80, अनुच्छेद 80 के बारे में। अनुच्छेद 80 कहता क्या है? अनुच्छेद 80 इसकी संरचना के बारे में बताता है, इसके गठन के बारे में बताता है। कैसे, क्या कहता है? कहता है कि राज्यसभा में अधिकतम जो सदस्य होंगे, अधिकतम अधिकतम सदस्य संख्या कितनी होगी? 250, 250 मतलब 250 होगी। अधिकतम सदस्य कितने हो सकते हैं? 250 सदस्य राज्यसभा में हो सकते हैं। मेरी बात समझ में आ रही है? अधिकतम कितने? 250 सदस्य इसमें हो सकते हैं। अब देखो है क्या क्या, अब ये 250 सदस्य आएँगे कैसे? ध्यान से देखिए। <clears throat> 250 12 प्लस 238 12 प्लस 238 या 238 प्लस 12 सदस्य मिलकर क्या बनती है? राज्यसभा बनती है। मिलकर क्या बनती है? राज्यसभा बनती है। अब देखो कैसे, ये जो 12 सदस्य हैं ये मनोनीत होते हैं, मनोनीत होते हैं किसके द्वारा? राष्ट्रपति के द्वारा। जो व्यक्ति विज्ञान, कला, साहित्य और समाज सेवा के क्षेत्रों में और समाज सेवा के क्षेत्र में बहुत बढ़िया कार्य, उत्कृष्ट कार्य करते हैं, उन्हें क्या किया जाता है? राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत कर दिया जाता है। कहाँ पर उन्हें मनोनीत कर दिया जाता है? राज्यसभा में। अब 238 सदस्य जो हैं वो कहाँ से आते हैं? ये जो सदस्य हैं 238, ये कहाँ से आते हैं? ये दो जगह से आते हैं। एक तो राज्य से, राज्य एवं संघ शासित राज्य जिन्हें यूटी कहते हैं, से निर्वाचित होते हैं। बात समझ में आई? ये दो जगह से निर्वाचित होते हैं, एक तो राज्य से और दूसरा यूटी से वे निर्वाचित होते हैं। बात समझ में आ रही है? बोलो। अब देखिए यहाँ पर सिर्फ तीन संघ शासित राज्य हैं, तीन संघ शासित राज्य हैं जिन्हें राज्यसभा में प्रतिनिधित्व मिला है। कौन कौन से? दिल्ली, पुदुचेरी और जम्मू कश्मीर। संघ शासित राज्यों का प्रतिनिधित्व।
तीन हैं कौन कौन से? एक तो दिल्ली है, दूसरा पुदुचेरी है और तीसरा आपका जम्मू कश्मीर है। ये तीन राज्य हैं जिनका प्रतिनिधित्व है और टोटल कितनी संख्या है? आठ संख्या है। टोटल कितनी संख्या है? आठ संख्या है। इतनी बात समझ में आई? तो वर्तमान में <clears throat> वर्तमान ये तो होनी चाहिए, लेकिन वर्तमान में कितनी संख्या है? वर्तमान में राज्यसभा सदस्य कितने हैं? संख्या कितनी है? 245। कितनी है? 245 सदस्य संख्या वर्तमान में विद्यमान है। बात सुना, यानी बेटा तीन राज्यों का ही केवल प्रतिनिधित्व है। किसका किसका? दिल्ली, पुदुचेरी और जम्मू कश्मीर राज्य का प्रतिनिधित्व दिया गया है। शेष राज्यों का, सॉरी, शेष संघ शासित राज्यों का प्रतिनिधित्व नहीं है। बात समझ में आई? तो ये है संरचना, ये है संरचना। संरचना में 250 सदस्य, 250 अधिकतम हो सकते हैं, जिसमें 238 सदस्य, 238 सदस्य संघ शासित राज्य और राज्यों द्वारा निर्वाचित है, और 12 सदस्य वे सदस्य हैं जिन्हें राष्ट्रपति मनोनीत करता है, जो विज्ञान, कला, साहित्य और समाज सेवा के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करते हैं। वर्तमान में कितनी सदस्य संख्या है? वर्तमान में 245 सदस्य संख्या है। कितनी? 245 सदस्य संख्या है, जिसमें से आपके पास कितने? आठ, आठ संख्या संघ शासित राज्यों से है, दिल्ली, पुदुचेरी और जम्मू कश्मीर। शेष संघ शासित राज्यों को इसमें कोई भी योगदान देने का अधिकार नहीं दिया गया है, यानी प्रतिनिधित्व नहीं है। इतनी बात में यह है संरचना। और संरचना किस आर्टिकल में है? संरचना अनुच्छेद 80 में है। राज्यसभा, अगर आपसे प्रश्न बनता है कि राज्यसभा किस अनुच्छेद में है, <clears throat> तो राज्यसभा किसमें है? अनुच्छेद 80 में है। अनुच्छेद 80 में। अब देखिए, सदस्य संख्या हो गई, हमने जान ली संरचना कैसी होती है, लेकिन एक चीज समझिए, अगर कोई भी सभा है तो उस सभा में व्यक्ति को निर्वाचित होने के लिए कुछ ना कुछ योग्यताएँ रखनी पड़ती हैं, उन्हीं योग्यताओं पे हम चर्चा करते हैं। तो राज्यसभा के सदस्य की योग्यता क्या होनी चाहिए?
योग्यता क्या होनी चाहिए राज्यसभा सदस्य की? राज्यसभा की योग्यता के बारे में चर्चा करते हैं। देखिए, राज्यसभा की योग्यता की बात करते हैं तो राज्यसभा की जो योग्यता है वो क्या होती है कि सदस्य के पास कौन-कौन सी योग्यताएँ होनी चाहिए। तो सबसे पहली योग्यता क्या है? भारत का नागरिक होना चाहिए। क्या? भारत का नागरिक होना चाहिए। जो व्यक्ति है उसके पास भारत के नागरिक की योग्यता होनी चाहिए। जो व्यक्ति है उसके पास क्या है? भारत के नागरिक की योग्यता होनी चाहिए। दूसरा क्या है? तीस वर्ष की आयु को उस व्यक्ति द्वारा पूरा किया जाना चाहिए। क्या है? तीस वर्ष की आयु, तीस वर्ष की आयु को पूर्ण किया जाना चाहिए। यानी जो व्यक्ति है उसके द्वारा तीस वर्ष की जो आयु है उसे पूर्ण किया जाना चाहिए, आवश्यक है। फिर संसद द्वारा बनाई गई योग्यताओं को पूरा करता हो। क्या है? संसद द्वारा बनाई गई अन्य योग्यताओं को पूर्ण करता हो। संसद द्वारा निर्धारित योग्यताओं को पूर्ण करता हो, संसद द्वारा निर्धारित योग्यताओं को पूर्ण करता हो। अगला क्या है? किसी भी लाभ के पद पर ना हो। किसी भी लाभ के पद पर पद पर ना हो। यानी उस व्यक्ति द्वारा किसी भी लाभ के पद पर आसीन नहीं होना चाहिए। ये हैं योग्यताएँ, ये हैं राज्यसभा की योग्यताएँ, ये है राज्यसभा की योग्यताएँ। बात समझ में आ रही है?
चलिए आगे देखते हैं, आगे क्या क्या है। राज्यसभा की ये योग्यताएँ हैं। तो 30 वर्ष की आयु, भारत का नागरिक, किसी लाभ के पद पे नहीं, और संसद जो योग्यता बनाए उस योग्यता को पूर्ण कर, करा जाना आवश्यक है। अब देखिए इसका निर्वाचन कैसे होता है, जो सदस्य हैं इनका निर्वाचन कैसे होता है। राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन, राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन किस प्रकार से होता है? राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन की बात करें तो राज्य सदस्य निर्वाचित कहां से होंगे? सबसे पहले देखो, राज्यसभा राज्यों का प्रतिनिधित्व करती है। जब राज्यों का प्रतिनिधित्व करती है तो इसका जो होगा वो राज्यों के सदस्यों द्वारा ही ये निर्वाचित होंगे। तो देखिए, राज्य विधान सभा के सदस्यों द्वारा कौन निर्वाचित करता है? राज्य विधानसभा के जो सदस्य हैं वो इन्हें निर्वाचित करते हैं। और कैसे निर्वाचित करते हैं? करते हैं अनुपातिक प्रतिनिधित्व, अनुपातिक प्रतिनिधित्व द्वारा एकल संक्रमणीय सिंगल ट्रांसफर वोटर सिस्टम विधि से और गुप्त मतदान। देखिए, पहले इसमें गुप्त मतदान हुआ करता था, लेकिन इसे बाद में हटा दिया गया। क्या कर दिया गया? खुला मतदान कर दिया गया, खुला मतदान। यानी जो राज्यसभा के सदस्य हैं उनका निर्वाचन कौन करेगा? उनका निर्वाचन राज्य विधानसभा के सदस्यों द्वारा होगा। उनका निर्वाचन राज्य विधानसभा सदस्यों द्वारा होगा, जो अनुपातिक प्रतिनिधित्व रीति द्वारा एकल संक्रमणीय विधि से खुले मतदान से चुने जाएंगे। बात देखिए, अनुपातिक प्रतिनिधित्व का मतलब ये होता है कि सभी राज्य की जनसंख्या बराबर नहीं है, तो ऐसा सिस्टम, ऐसा तरीका जिसमें उनके मत का मूल्य, यानी सभी राज्यों के मत का मूल्य क्या हो जाए, उसमें समरूपता हो जाए, समानता हो जाए। और एकल संक्रमणी का मतलब ये होता है वरीयता क्रम देना, यानी सभी उम्मीदवारों को वोट देना कंपलसरी है, उन्हें हम वरीयता क्रम देते हैं कि हम इसे पहले चाहते हैं और इसे बाद में चाहते हैं। और खुले मतदान का मतलब ये होता है कि सभी को पता रहता है किसे एक वोट दिया गया। जैसे आप क्या करते हैं, गुप्त मतदान करते हैं, आपने किसे वोट दिया है इसकी जानकारी सिर्फ आपको होती है, बाकी किसी को नहीं होती है। वैसे ही सेम चीज है कि यहाँ पर खुला मतदान है तो सभी को जानकारी होगी कि आपने किसको वोट दिया है। बात समझ आ रही है? अब देखिए, 2003 से पहले ये नियम था कि राज्यसभा का जो प्रतिनिधि होगा वो उसी राज्य का मूल निवासी होना चाहिए। 2003 से पहले क्या था कि लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के अंतर्गत क्या था, व्यक्ति उस राज्य का मूल निवासी होना चाहिए। देखिए क्या था, लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन में क्या था, व्यक्ति को उस राज्य का मूल निवासी, मूल निवासी होना चाहिए। जो व्यक्ति है उस राज्य का मूल निवासी होना चाहिए। ये लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के अंतर्गत था। परंतु क्या हुआ, 2003 के बाद समाप्त कर दिया गया कि मतलब अब ये कंपलसरी नहीं है, ये आवश्यक नहीं है कि व्यक्ति राज्यसभा का अगर सदस्य बनेगा तो वह व्यक्ति उस राज्य का मूल निवासी होगा। इसे खत्म कर दिया गया। उन्नीस सौ इक्यावन लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन में ये चीजें विद्यमान थीं। अब देखिए, राज्यसभा में सीटों का जो वो है वो किस, देखो जनसंख्या मूल आधार है, जनसंख्या मूल आधार है। तो राज्यसभा में जो सीटें होंगी वो किस प्रकार से होंगी, इसको देखते हैं।
राज्यसभा में सीटों का आवंटन या बंटवारा या निर्धारण का आधार बेटा क्या है? आधार है राज्य की जनसंख्या, राज्य की जनसंख्या। मतलब जो राज्यसभा में सीटें आवंटित होती हैं, किस राज्य को कितनी सीटें मिलेंगी, इसका आधार क्या है? इसका आधार है आपका जनसंख्या। जनसंख्या इसका आधार है कि जनसंख्या के आधार पर उस राज्य को प्रतिनिधित्व दिया जाएगा, जनसंख्या के आधार पर उस राज्य को प्रतिनिधित्व दिया जाएगा। अब देखिए ये है कहां पर, इसका वर्णन संविधान की अनुसूची, इसका वर्णन संविधान की अनुसूची चार में किया गया है, चार में किया गया है। इसका वर्णन कहाँ किया गया? संविधान की अनुसूची चार में इसका वर्णन किया गया है। बात समझ में आ रही है? इसका वर्णन संविधान की अनुसूची चार में किया गया है। यहां तक कोई समस्या? अब देखिए सबसे ज्यादा सीटें किसके पास हैं? उत्तर प्रदेश के पास सबसे ज्यादा सीटें हैं, सबसे अधिक सीटें राज्यसभा में उत्तर प्रदेश के पास विद्यमान है, सबसे अधिक सीटें। तो यहां तक क्लियर, यहां तक कोई दिक्कत? तो राज्यसभा हमारा, हमने उसकी संरचना जानी, संसद की संरचना जानी, राज्यसभा की संरचना जानी, उसके बाद उसके सदस्यों की योग्यता जानी और उसके बाद सदस्यों का निर्वाचन किस प्रकार होता है, इन चीज़ों को हमने जान लिया। अगली क्लास में हम राज्यसभा को ही कंटिन्यू करेंगे।